अपने मार्कर का कटिंग ऑर्डर देखने के लिए शो कट ऑर्डर टूल पर क्लिक करें। इससे वह करंट कटिंग सीक्वेंस डिस्प्ले करेगा। ध्यान दें, हमारा पीस नंबर एक यहाँ है। उस पीस पर क्लिक करें जिसे आप पीस नंबर एक बनाना चाहते हैं। फिर जैसे हम दूसरे पीसों पर क्लिक करते जाएँगे तो आप देखेंगे कि वो कटिंग ऑर्डर फॉलो कर रहे हैं। कटिंग ऑर्डर दोबारा सेट करने के लिए शो कट ऑर्डर टूल को डिप्रेस करें, फिर उसे वापस से प्रेस करके अब आप कटिंग सीक्वेंस दोबारा शुरू कर सकते हैं। यहाँ हम नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन पर क्लिक फिर सीक्वेंस दे सकते हैं। हर बार बटन क्लिक करने से ऑर्डर रीसेट हो जाएगा।